हलो दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल आईवेदिक टिप्स में आप सभी का एक बार फिट्स से में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको हर्ट प्रोब्लम्स और ब्लड प्रैसर की समस्या के लिए एक आईवेदिक उपाए बताने जा रहा हूँ दोस्तो प्रियोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आज ही से सब्सक्राइब कर लें इसके साथ ही में दोस्तो नीचे दिये गए बैल आइकन को दबाना ना भुले ताकि जब भी कोई नई वीडियो में अपलोड करूँ वो आप तक पहुंच सके हैं तो चलिए दोस्तो अब बात करते हैं उस आईवेदिक प्रियोग के बारे में दोस्तो आज के इस समय में हर्ट प्रोब्लम्स यानि की हदे रोग और ब्लड प्रेसर की समस्या आम हो गई है दोस्तों आप हर रोज आपके किसी ना किसी घर के सदस्ट से या फिर दोस्तों आपके किसी मित्र को हिदे रोग से या फिर high blood pressure या low blood pressure की परेशानी से परेशान देखते होंगे इसका कारण है दोस्तों बढ़ते हुए तनाव अच्छा खान पान का ना होना और अधिक तली हुई वे चिकने खाने के पदार्थ का सेवन करना तो दोस्तो इसके बारे में आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा तो दोस्तो इस समस्या से बचने के लिए मैं आपको एक बहुती छोटा सा वस्तरल आयवेदिक उपाय बताने जा रहा हूँ जिसको अपना कर आप हैदे रोग और प्लड प्रेसर की जो समस्या है उससे आप मुक्ति पा सकते हो तो दोस्तो इसके लिए आपको चाहिए गेहूं हां जी सिर्फ और सिर्फ दोस्तो आपको गेहूं चाहिए तो दोस्तो इसको प्रियोग करना भी बहुत यासान है दोस्तों आप गेहूं को आपके आंगन में या फिर किसी बड़े गमले में यदि जगा नहीं है तो किसी बड़े गमले में उगाएं पर दोस्तों अगर घर में घर का आंगन है तो आप वहीं इसे उगाएं ये ज़्यादा फाइदे मन्द रहेगा तो दोस्तो उगाने के बाद जब ये थोड़ी सी बड़ी हो जाए तब हिने आप काट कर हर रोज इसकी पतियों का आप ताज अरश सेवन करें तो दोस्तो ये बहुती आसान सस्ता वस्सरल उपाई है इसके सेवन करने से दोस्तो है देरोग से और ब्लड प्रैसर की समझचा से आपको पून रूप से मुक्ति मिल जाएगी दोस्तो नेमित रूप से हर रोज एक छोटा गिलास इसका आप सेवन करते हो ते जादा लाब दाएक रहेगा तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए आप इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए थैंक यू